hello dosto, आज हम बनाने जा रहे हैं gobhi ki kachodi. आइए चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं। ये मैंने गोभी ले ली है, इसको हम एकदम छोटा छोटा काट लेंगे पहले। ये देखिए गोभी को मैंने इस साइज़ में काट लिया है। अब इसको हम और छोटा छोटा कर लेंगे। आप चा, आप चाहें गोभी को कद्दूकस कर लीजिए या इसको छोटा छोटा काट के चॉपर में चॉप कर लीजिए। गोभी को हमें एकदम छोटा छोटा काटना है ताकि जब हम चॉपर में चॉप करें तो अच्छे से चॉप हो जाए ये। तो हमें घिसने की ज़रूरत नहीं रहेगी, उसमें आसानी से बारीक हो जाएगा। हमें इस तरह छोटा छोटा काटना है। ये देखिए गोभी को हमने छोटा छोटा काट लिया है। अब चलिए हम गोभी को चॉप कर लेते हैं। ये मैंने चॉपर ले रखा है, इसी में डाल देंगे हम गोभी को और हम चॉप कर लेंगे गोभी को। गोभी देखिए गोभी को हमने चॉप कर लिया एकदम छोटा छोटा। अब इसको प्लेट में निकाल लेंगे हम। ये देखिए गोभी अच्छे से चॉप हो गई है, हमें घिसने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए गोभी को हमने एक बाउल में निकाल लिया है। अब इसमें हम नमक डाल देंगे एक चम्मच और आधा चम्मच। अब नमक को हम इसमें मिला देंगे ताकि इसमें का जो पानी है वो निकल जाए। हमें फिर बाद में इसमें नमक डालने की ज़रूरत नहीं रहेगी गोभी में। अब गोभी को हम ढक के रख देंगे दस मिनट के लिए, इसमें का जो पानी है वो निकल जाए। अब हम आटा गूंद लेंगे। सबसे पहले हम एक कप मैदा ले लेंगे और एक कप हमने गेहूं का आटा लिया है, ये डाल देंगे इसमें। एक कप और लिया है, ये भी डाल देंगे। और आधा कप हम चावल का आटा लेंगे, ये भी डाल देंगे इसी में। सभी आटे को हम घी में मिला देंगे। इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे, आधा चम्मच, और एक चम्मच हम ऑयल डाल देंगे। तेल को आटे में हम मिला देंगे अच्छे से। जब आटा थोड़ा सा बंधने लगेगा तो हम आटा गूंद लेंगे। ये देखिए आटा अच्छे से बनने लगा है। अब आटे को हम गूंद लेंगे। आटा हम थोड़े से गुनगुने पानी से गूंदेंगे तो सॉफ्ट गूंदेगा। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम आटा गूंद लेंगे अच्छे से, एकदम सॉफ्ट। ये देखिए हमने आटा गूंद लिया है। अब इसमें हम तेल लगा देंगे हल्का सा। आटा हम ढक के रख देंगे दस मिनट के लिए। अब हम गोभी का पानी निचोड़ लेंगे। दस मिनट हो गए हैं रखे हुए गोभी को। एक हम छोटा सा बाउल ले लेंगे, उसमें कपड़ा रख लेंगे गोभी हम कपड़े में डाल के निचोड़ लेंगे अच्छे से तो पानी अच्छे से निचोड़ जाएगा। अब कपड़े को हम ऐसे मोड़ लेंगे। अब चाहे थोड़ा थोड़ा करके निचोड़ लीजिए, नहीं तो एक साथ निचोड़ लीजिए। अब पानी को हम निचोड़ लेंगे इसमें। ये देखिए पानी इसमें कितना निकल रहा है। आप पानी से चाहे आटा गूंद लें या सब्ज़ी में डाल दें। मैंने आटा गूंद लिया है क्योंकि ठंड हो रही है। ठंड में पानी काफ़ी ठंडा रहता है, इसलिए मैंने पानी गर्म करके तो गूंदा है और उससे आटा भी सॉफ्ट रहता है गर्म पानी से। इसको चाहे सब्ज़ी में डाल दीजिए। गोभी को हम निकाल के रख देंगे एक बाउल में। गोभी का पानी हमने निचोड़ दिया है। ये देखिए गोभी एकदम अलग अलग हो गया है। अब गोभी को हम हल्का मसाला डाल के भून लेंगे। मैंने पैन ले लिया है, इसमें हम थोड़ा सा ऑयल डाल लेंगे, ज़्यादा नहीं, एक चम्मच के बराबर हम ऑयल डाल लेंगे। ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है, इसमें हम थोड़ा सा जीरा डाल देंगे, एक चम्मच के बराबर। और ये मैंने आधा चम्मच कलौंजी ली है, इसको भी डाल देंगे इसी में। इसको थोड़ा सा सौटे कर लेंगे। और ये मैंने एक हरी मिर्च काटी है, इसको भी डाल देंगे। सभी चीज़ों को हम चला देंगे अच्छे से, ये रोस्ट हो जाए हल्का सा। जीरा मिर्च अच्छे से हो गया है। ये मैंने आधा चम्मच कलर वाला रेड चिली पाउडर लिया है, आधा चम्मच मैंने तीखा लाल मिर्च लिया है, आधा चम्मच आमचूर पाउडर लिया है, आधा चम्मच हमने जीरा पाउडर लिया है, आधा चम्मच से कम हमने हल्दी पाउडर लिया है। इनको हम डाल देंगे इसी में। मसाले हम इसी में डाल देंगे, अच्छे से रोस्ट कर लेंगे थोड़ा सा। फ्लेम को हमने कम ही रखा है, ज़्यादा नहीं रखा है। अब गोभी को हम डाल देंगे इसी में। सभी मसालों को हम मिला देंगे गोभी में। फ्लेम को हमने कम ही रखा है, तेज़ नहीं किया है। हम अच्छे से चला देंगे ताकि मसाला गोभी में अच्छे से चिपक जाए। गोभी की कचौड़ी खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है। आप सबको आज की हमारी वीडियो कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। ठंड में गोभी काफ़ी आती है, आप गोभी की कचौड़ी एक बार ज़रूर बना के देखें। और ये हमने धनिया लिया है, इसको डाल देंगे इसमें, मिला देंगे हम और गैस को हम बंद कर देंगे। हमें हमें गोभी को ज़्यादा पकाना नहीं है, सिर्फ मसाले को हमें भून के हल्का गोभी डाल देनी है। फिर थोड़ी देर इसको हमें मिला देना है और चला देना है अच्छे से। बस गोभी स्टफिंग बनके तैयार हो गया है। अब इसको ठंडा कर लेंगे, उसके बाद हम कचौड़ी बनाएंगे। गोभी में हमने नमक नहीं डाल रखा है क्योंकि इसमें पहले नमक डाल रखा था, इसलिए हमने नहीं डाला है। ये हमारा बन के तैयार हो गया है। अब इसको हम ठंडा कर लेंगे एक प्लेट में डाल के। ये देखिए गोभी हमने एक प्लेट में निकाल दिया है। अब इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे, तब हम बनाएंगे कचौड़ी। मसाला हमारा ठंडा हो गया है। अब चलिए हम कचौड़ी बना लेंगे। आटा ले लेंगे हम, इतनी इतनी लोई बना लेंगे हम। हमें लोई ज़्यादा बड़ी नहीं बनानी है, हमें इतनी बड़ी बड़ी लोई बनानी है।
हमें लोई को इतना बड़ा बड़ा बेल लेना है, ज़्यादा बड़ा बड़ा नहीं बेलना है। अपनी क्वांटिटी के हिसाब से एक चम्मच, दो चम्मच गोभी के स्टफिंग आप भर सकते हैं। ऐसे करके बनाते हैं तो हमारी कचौड़ियाँ फूटती नहीं है। गोल गोल घुमा देंगे। अब इसको हम दबा देंगे अच्छे से। हल्के हैंड से प्रेस करके दबाना है, ज़्यादा नहीं। एक और बना लेंगे हम। इसी तरह हम सारी कचौड़ियाँ भर लेंगे। इसी तरह हम सारी कचौड़ियाँ बना लेंगे। हल्के हैंड से दबा देंगे। इसी तरह हम सारी कचौड़ियाँ बना लेंगे। ये देखिए मैंने इतनी कचौड़ियाँ बना ली हैं। अब चलिए इसको फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए मैंने ऑयल पहले से रख रखा था गर्म होने के लिए। ऑयल हमारा गर्म हो गया है। अब इसमें हम छोटी सी पूड़ी बना के डालेंगे। देखेंगे हमारा तेल हो गया या नहीं। तेल हो गया है। अब इसको निकाल के हम साइड में रख देंगे। हमने ये जो कचौड़ी बनाई थी, इसको हम हाथ से ऐसे कर देंगे पहले। उसके बाद हम डालेंगे इसमें। सारी कचौड़ी को हम ऐसे कर देंगे। इसमें डाल देंगे हम। पहले हाथ में तेल लगा के उसके बाद हम कचौड़ी को ऐसे फैला लेंगे हाथ से हल्का सा। उसके बाद हम डाल देंगे। फ्लेम को हमने मीडियम ही रखा है, तेज़ नहीं रखा है। कचौड़ी थोड़ी सी हो जाएगी तो उसके बाद हम फ्लेम को थोड़ा सा तेज़ कर देंगे और फिर पलट देंगे कचौड़ी को। धीरे धीरे हम थोड़ी देर पकने देते हैं। ये देखिए कचौड़ी हल्की सी नीचे से हो गई है, ये अपने आप ही ऊपर आ गई है। अब इसको हम पलट देंगे। हल्के हैंड से धीरे धीरे हम पलट देंगे। नहीं, अब फ्लेम को हम थोड़ा सा तेज़ कर देंगे, ज़्यादा नहीं, हल्का सा, क्योंकि दूसरी साइड भी हल्का सा ये पक जाए तो हम फ्लेम को थोड़ा सा तेज़ कर देंगे। कचौड़ी देखिए फूल गई है, अब इसको हम पलट देंगे दोबारा से। आपने अगर गोभी की कचौड़ी नहीं खाई है तो एक बार ज़रूर बना के ट्राई करें। खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है। आप चाहें दही के साथ खाएँ या इमली की चटनी के साथ खाएँ, हरी चटनी के साथ खाएँ, दोनों ही टेस्टी लगता है। और आप चाय से भी खा सकते हैं। अब फ्लेम को हम थोड़ा सा तेज़ कर देंगे। ये देखिए, ये कचौड़ी हमारी एक साइड हो गई है। अब इसको हम पलट देंगे धीरे से।
ये देखिए कचौड़ी अच्छे से फ्राई हो गई है। अब इसको निकाल लेंगे हम। चाहे एक साथ निकाल लें या धीरे धीरे करके निकाल लें। अगर बड़ी छन्नी हो तो आप उससे निकाल लीजिए, अगर छोटी है तो आप एक एक करके निकालें। कचौड़ी हमारी बनके तैयार है। अब हम प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए हमारी कचौड़ी बनके तैयार हो गई है। एकदम खस्ता बनी है कचौड़ी और अच्छे से फूल गई है। ये देखिए एकदम फूली फूली कचौड़ी बनी है। आप कचौड़ी को इमली की चटनी के साथ खाएं, खाने में ये काफ़ी टेस्टी लगेगा। आप कचौड़ी को चाहे सुबह के नाश्ते में बनाएं या शाम के नाश्ते में बनाएं, दोनों टाइम खा सकते हैं। इमली की चटनी की रेसिपी हमने यूट्यूब पर डाल रखी है, आप चाहें उस पर देख सकते हैं। आप सबको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। और अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कैसी बनी है और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आप सबको नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.